तो गाइज़ आज हम चैट कस्टमाइजेशन सीखने वाले हैं। मेरे वीडियो को पूरा फॉलो करना, ठीक है? थोड़ा सा टफ है, यानी कि बहुत से सेटिंग्स करना है आपको। वीडियो को अगर अच्छे से फॉलो करोगे तो आप लोग सीख जाओगे, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैंने आपको लिखा हुआ नहीं दिया है। तो चलिए फिर आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर मेरे वीडियो को फॉलो करोगे ना तो आपको कोई भी लिखा हुआ पेज आने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगा, ठीक है? तो ये देखिए, ये रहा हमारा चैट, किस तरह से स्नोफॉल हो रहा है एंड ऊपर का किस तरह से कलर दिया मैंने। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो वॉलेट कलर, ब्लैक कलर के ग्रेडियंट है। Then नाम, last seen, video icon, audio icon, three dots किस तरह से मैंने कलर दिया है। उसके बाद नीचे का कलर देख सकते हो आप लोग कि मैसेज का कलर किस तरह से ग्रेडियंट है। उसके बाद हर एक मैसेज के साइड में आपका फोटो भी लगेगा। नीचे का जो कन्वर्सेशन एंट्री है वो क्या कलर दिया है मैंने, आप लोग देख सकते हो यहाँ पे कलर, ठीक है। तो ये सारा कुछ सेटिंग्स में आपको बताऊंगा, लेकिन वीडियो को फॉलो करो और आपका जो चैट कस्टमाइजेशन है वो ऐसे ही बन जाएगा मेरा वीडियो देखते देखते, ठीक है। आप लोग एक काम करो कि मैं जैसे जैसे बता रहा हूँ एक स्टेप हो गया तो आप लोग भी अपने व्हाट्सएप पे अप्लाई करो, फिर से देखो, फिर अप्लाई करो, ठीक है। तो ऐसा हो जाएगा। तो देखिए आपको करना क्या है, आपको प्रोफाइल फोटो पे क्लिक करना है, डिवाइवो मोड्स में जाना है और कन्वर्जेशन एंट्री पे आपको क्लिक, सॉरी स्क्रीन पे क्लिक करना है और जो एक्शन बार है ना वहाँ पे आपको क्लिक करना है। तो एक्शन बार यानी कि सबसे ऊपर वाला जो दिखाया मैंने आपको, profile photo, last seen, name, audio icon, video icon, three dots, तो आप लोग ऊपर में ये वाला सैंपल भी देख सकते हो, ठीक है। अब देखिए एक्शन बार स्टाइल पे जाना है और यहाँ पे आईओएस आपको सिलेक्ट रखना है, चैट एक्शन आईओएस स्टाइल पे जाना है। जो थ्री डॉट्स होता है उसको मैंने कुछ इस तरीके से रखा है आठ नंबर का, आप लोग चाहे जो मर्जी वो रख सकते हो। उसके बाद यहाँ पे इसको शो करना है, इसको चेक इन नहीं करना है। फिर आपको क्या करना है, थोड़ा सा नीचे आना है, यहाँ पे कुछ भी छिड़कने और नहीं करना है, ठीक है। मैं जितना बता रहा हूँ ना उतना ही करना है आपको। उसके बाद एक्शन बार का जो बैकग्राउंड है, मैंने आपको दिखाया था वॉयलेट और ब्लैक में है, तो ग्रेडियंट कलर में जाना है, बॉटम टू टॉप को सिलेक्ट रखना है और यहाँ से कलर वन में वॉयलेट लेना है, कलर टू में ब्लैक लेना है। उसके बाद आपको ओके कर देना है। अब यहाँ पर आप लोग देखिए card background, action bar icon, contact name, last seen, batch text, back back icon, ये जो भी है ना ये सारा देखिए मैंने व्हाइट कलर रखा है क्योंकि ये विजिबल है, ठीक है। तो आप लोगों को भी व्हाइट कलर ही रखना है। उसके बाद इसको भी चेक इन आपको नहीं करना है, इसको ऐसे ही खुला रहना देना है। उसके बाद कॉन्टैक्ट स्टेटस बैकग्राउंड जो है आपको ग्रेडियंट कलर लेना है, टॉप टू बॉटम जाना है और स्काई ब्लू एंड ब्लैक लेना है। उसके बाद कॉन्टैक्ट स्टेटस टेक्स्ट पे जाना है और इसको व्हाइट कलर सिलेक्ट रखना है, ठीक है। इतना हो जाएगा, आपको बैक आना है। बैक आने के बाद बबल एंड टिक्स में जाना है, कॉन्टैक्ट फोटो में जाना है और यहाँ पे आपको जो भी चारों ऑप्शंस दिख रहा है ना, इसको चारों ऑप्शन को चेक इन रखना है, ठीक है। चेक इन करने के बाद ये जो पिक इनसाइडर है, पिक इनसाइड, इसको आपको चेक इन नहीं करना है, ध्यान देना है, इसको आपको चेक इन नहीं करना है। और उसके बाद चैट पिक साइज जो है ये आपको फोर्टी रखना है और पिक प्लेसमेंट जो है उसको क्लिक करके आपको ऑल करना है, ठीक है। ऑल करने से क्या होगा कि हर एक मैसेज में आपका प्रोफाइल फोटो दिखाएगा, उसका भी दिखाएगा। चलिए बैक आते हैं, इतना हो गया। अब आपको क्या करना है, टिक स्टाइल, ठीक है। नॉर्मल व्हाट्सएप पे व्हाट्सएप का मैसेज सेंड करने के बाद जैसे ब्लू टिक दिखाता है तो वही ये टिक स्टाइल, आप लोग जो चाहे वो मर्जी रख सकते हो। अगर मेरे जैसे रखना है तो मैंने रखा है फ्लैट सर्कल्स, ठीक है। ऊपर में आप लोग देख सकते हो, अरे यार फ्लैट सर्कल्स रखा है।
आप लोग ऊपर में जो है एग्जांपल देख सकते हो। अब देखिए यहाँ पे आपको क्या करना है, बबल स्टाइल में जाना है। बबल स्टाइल में अमर रखा है, आप लोग अमर भी रख सकते हो, अमर जो स्टाइल है आप लोग वो रखिए। उसके बाद आपको यहाँ पे कुछ भी छेड़खानी नहीं करना है। ये देखिए इसको चेक इन करना है, नीचे आना है, नीचे आना है। अब देखिए यहाँ पे मैं बात को समझे मैं क्या बोलना चाहता हूँ, ठीक है। अब ऊपर में जो आपको एग्जाम्पल में दिखा रहा है ना वहाँ पर ध्यान दो। तो मैं यहाँ पे इस बॉक्स को मैं क्या करता हूँ, अनचेक, ठीक है। अगर आप लोग ये वाला जो सेटिंग्स अभी आपके मोबाइल स्क्रीन पे दिख रहा है, अगर ये करना चाहते हो, यानी कि विदाउट बबल ग्रेडिंग, ठीक है, ये विदाउट बबल ग्रेडिंग है। अगर ऐसा सेटिंग करना चाहते हो, ऐसा कलर लगाना चाहते हो तो उसको अनचेक रखना है। उसको अनचेक करके आपको ऊपर आना है और यहाँ पर आप लोग देखिए बबल कलरिंग, बबल कलरिंग में जो भी कलर्स दिख रहा है ना, same as it is colour आपको ऊपर में भी मैसेज में अप्लाई हुआ दिख रहा होगा, ठीक है। तो कन्वर्जेशन बैकग्राउंड कलर पे जाना है, ग्रेडियंट पे जाना है और यहाँ पे टॉप टू बॉटम सिलेक्ट करके कलर वन पे स्काई ब्लू, कलर टू में ब्लैक लेना, ओके करना है। राइट बबल कलर में जाना है, स्काई ब्लू लेना है और यहाँ पे right chat bubble text colour, right bubble time colour, दोनों भी आपको ब्लैक रखना है। आप लोग चाहो तो यहाँ पे व्हाइट भी रख सकते हो, मैं व्हाइट रखता हूँ ताकि ये थोड़ा विजिबल ज़्यादा रहेगा, ठीक है। मैं व्हाइट रख दिया। अब यहाँ पे लेफ्ट का जो मैसेज है वो देखिए पिंक कलर है, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो पिंक कलर है। Left chat bubble text colour जो मैसेज है वो देखिए व्हाइट कलर में है, तो यहाँ पे भी व्हाइट कलर है। टाइम का जो कलर है वो भी व्हाइट है। डिलीटेड मैसेज का कलर जो है वो भी व्हाइट है। अब देखिए कॉटेड बैकग्राउंड कलर, जो पीछे में जो बैकग्राउंड का आपको कलर दिख रहा है ब्लैक एंड रेड में, तो आपको ये सॉरी ब्लू एंड ब्लैक में आपको सेट करना है। अब आपको क्या करना है, ये सारा कलर जो है आपको व्हाइट करना है। व्हाइट करने के बाद आपको नीचे आना है। ये देखिए ये भी ब्लू, ये दोनों ब्लैक, ये ब्लू, ये ब्लैक, आपको नीचे आना है। अगर आप लोगों को ग्रेडियंट बबल चाहिए तो इसको भाई चेक इन करो, अगर नहीं चाहिए तो जो हमने सेटिंग किया वैसे ही रख दो और फिर बैक आ जाओ, ठीक है। अगर आपको ग्रेडियंट बबल सिलेक्ट करना है यानी कि उस तरह से सेटिंग करना है तो इसको चेक इन करो। चेकिंग करोगे तो सारा सेटिंग्स हट जाएगा। अब आपको ग्रेडियंट बबल का सेटिंग्स करना है। तो नीचे देखिए इनकमिंग बबल्स आने वाला मैसेज का जो कलर है वो कुछ इस तरीके से रखा है। देन मेरे तरफ से जाने वाला मैसेज का कलर कुछ इस तरीके से रखा है। उसके बाद जो बॉर्डर है वो मैंने वाइट रखा है, ठीक है। और बॉर्डर का जो साइज़ है वो वन रखना है आपको। इनकमिंग बबल रेडियस बारह रखना है और आउटगोइंग बबल रेडियस बारह रखना है। इतना सेटिंग्स तो आपको यहाँ से कर देना है, हो जाएगा इतना कर दोगे। उसके बाद आपको कन्वर्जेशन एंट्री, ठीक है, कन्वर्जेशन एंट्री किसको बोलते हैं आप लोग ऊपर देख सकते हो। अब देखिए कन्वर्जेशन एंट्री जो स्टाइल है मैंने वो INSTAGRAM रखा है, आप लोग जो चाहे मर्जी वो रख सकते हो। तो यहाँ से मैं INSTAGRAM रखना है। उसके बाद ट्रांसलेट आइकन, इसको अगर शो करना चाहते हो ऊपर में जो ट्रांसलेट होता है गूगल ट्रांसलेट, उसको अगर शो करना चाहते हो तो इसको चेक इन करो, अगर नहीं करना है तो अनचेक करो। तो मैं शो करना चाहता हूँ तो चेक इन है इसको, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या करना है, क्विक रिप्लाई को भी चेक इन करना है। अब देखिए एंट्री कलरिंग में आ जाना है आपको। अब जो बैकग्राउंड पे जो कलर है वो मैंने रेड और ब्लैक रखा, दोनों ग्रेडियंट है। एंट्री आइकन में ब्लू रखा है, और इमोजी का जो आइकन है वो भी मैंने ब्लू रखा है, थोड़ा डार्क कर देता हूँ इस ब्लू को। ओके, तो मैंने डार्क कर दिया। अब ट्रांसलेट आइकन जो है उसको मैंने ग्रीन रखा है। सेंड बटन बैकग्राउंड, जो सेंड बटन होता है उसका जो बैकग्राउंड है वो मैंने व्हाइट रखा, लेकिन उसके ऊपर जो आइकन आता है वो मैंने ब्लैक रखा है, ठीक है। टेक्स्ट एंट्री बैकग्राउंड वो भी आपको ब्लैक रखना है, एंट्री टेक्स्ट व्हाइट रखना है, एंट्री बॉर्डर ब्लैक रखना है आपको। फिर लास्ट का जो दो ऑप्शन है ना उसको आपको ब्लैक रखना है। इतना आप लोग सेटिंग कर दोगे तो आप लोग देख सकते हो कुछ इस तरीके से भी आपका चैट बन के तैयार हो जाएगा मेरे जैसा। ये देखिए गाइज, ठीक है, कुछ इस तरीके से आपका भी बन के तैयार आ जाएगा। लेकिन यहाँ पे एक सेटिंग रह गया, वो क्या है कि स्नोफॉल। तो देखिए आपको क्या करना है, स्नोफॉल के लिए आपको थ्री डॉट्स पे क्लिक करना है, Dyo मोड्स में जाना है और होम स्क्रीन पे क्लिक करके आपको थोड़ा सा नीचे आना और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो स्नो एनिमेटेड दिख रहा होगा। इस पे क्लिक करके ये देखिए चैट, चैट स्क्रीन स्नो, तो इसको आपको क्या करना है, चेक इन करना है। Then chat snow style पे जाना है और यहाँ पे जो भी आपका स्टाइल रखना चाहते हो स्नोफॉल वो रखिए, जैसे कि मैं रखा स्टार टू। ओके, उसके बाद चैट स्नो इंटेंसिटी पाँच रखना है, ज़्यादा नहीं रखना है, और चैट स्नो स्पीड फिफ्टीन रखना है, ये बाय डिफॉल्ट ही होता है, ठीक है, आप लोगों को ज़्यादा कुछ छेड़खानी नहीं करना है। तो इतना कर लोगे तो आपको वो सेटिंग्स बन जाएगा। लेकिन गाइज यहाँ पे एक चीज़ आपने देखा होगा कि मैंने नहीं बताया, वो क्या है कि ये जो हार्ट है, हार्ट से हार्ट बना है, ठीक है, ये काफ़ी कमाल का लग रहा है, किसी को भी भेजोगे तो सही लगेगा एकदम। पता नहीं कि उसकी स्क्रीन में दिखेगा नहीं, शायद से नहीं दिखेगा, लेकिन आपके यहाँ से तो दिखेगा ज़रूर। आप लोग देख सकते हो कुछ थ्री डी टाइप का दिख रहा है, हार्ट से हार्ट बना हुआ, ठीक है। ये बिग साइज का हार्ट किस तरह से आपको करना है, तो उसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे प्रोफाइल वाले फोटो पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको Dyo मोड्स में जाना है। उसके बाद गाइस यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कन्वर्सेशन स्क्रीन लिखा है, इस पे क्लिक करना है। करने के बाद आप लोग जाना है बबल एंड टिक पे। बबल एंड टिक पे जाओगे तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो आ, ये जो तीन ऑप्शंस इनेबल है ना, एक दो तीन, ठीक है, इसको आपको इनेबल ही रखना है, तो आपका बिग साइज इमोजी बन जाएगा। देख सकते हो ये वाला इमोजी, अगर इसको आप लोग चेक इन करते हो तो आपका बिग साइज वाला इमोजी नहीं बनेगा, ठीक है। तो इसको अनचेक करना, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो इनेबल लिखा है। डबल टैप इमोजी, किसी भी मैसेज पर डबल टैप करोगे तो वो इमोजी यानी कि रिएक्ट होगा उस मैसेज पे। उसके बाद टैप बबल, ठीक है, ये तीनों ऑप्शन को आपको क्या करना है, अनचेक करना है। आप लोग अगर इसको चेक कर दोगे तो वो शो नहीं करेगा। आप लोग देख सकते हो डिसेबल हो गया है, यहाँ पे लिखा भी है डिसेबल। तो बिग हार्ट इमोजी इसको आपको क्या करना है, अनचेक कर देना है। आप देखिए अगर मैं किसी भी मैसेज को डबल टैप करूंगा तो वो रिएक्ट होगा। तो यहाँ पे मैं जाता हूँ और इस मैसेज को मैं डबल टैप करता हूँ, तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पे रिएक्ट हुआ है, ठीक है। तो इस तरह से जो है आपको सेटिंग करना है। तो ये तो हमारा चैट कस्टमाइजेशन है। I hope कि आपको ये समझ में आ गया। लेकिन इसको करने के पहले हमें तो होम स्क्रीन का पहले करना चाहिए ना कि वो होम स्क्रीन सेटिंग कैसे करना है। अगर नहीं देखा है तो आप लोग ये वाला वीडियो देख लो, आप लोगों को समझ में आ जाएगा मैंने किस तरह से वहाँ पे सेटिंग किया है। तो चलिए फिर हम नेम लेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।